सर final account के अंदर हमने क्या देखा था? फाइनल अकाउंट के अंदर बनाने के लिए आपको एक ट्रेडिंग अकाउंट, एक ट्रेडिंग के बाद profit and loss, profit and loss के बाद बैलेंस शीट, तीन चीजों में डिवाइडेड है। ट्रेडिंग अकाउंट का मेन पर्पस, मेन मकसद होता है कि वहां से ग्रॉस प्रॉफिट निकाल ले या नेट प्रॉफिट निकाल ले, और सॉरी ग्रॉस प्रॉफिट निकाल ले या ग्रॉस लॉस। और पी एंड एल का मेन मकसद क्या होता है, वहां से क्या निकाले, नेट प्रॉफिट या नेट लॉस। और इन सभी को कहां भेज दें, बैलेंस शीट में। और बैलेंस शीट में जाने के बाद वो दोनों टैली हो जाता है, हमारा काम खत्म हो जाता है। ट्रेडिंग अकाउंट बनाने के लिए आपको नॉलेज होना चाहिए सर किस चीज का, एक तो होना चाहिए डायरेक्ट एक्सपेंस और इनडायरेक्ट एक्सपेंस। तो डायरेक्ट एक्सपेंस कौन से होंगे, जितने भी फैक्ट्री से रिलेटेड खर्चे होंगे ना उसे डायरेक्ट एक्सपेंस बोले जाएंगे। जैसे कि कैरेज इनवर्ड हो गया, जैसे कार्टेज हो गया, फ्रेट हो गया, या मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस हो गया, या ऑक्ट्री हो गया, कस्टम ड्यूटी हो गया, वेजेस हो गया, पावर हो गया, वेजेस और सैलरी है। तो ये सारे डायरेक्ट एक्सपेंस है, किससे रिलेटेड होगा हमारा, ट्रेडिंग अकाउंट से। एक दूसरा आ जाता है ट्रेडिंग अकाउंट यानी फैक्ट्री के बाहर के खर्चे, यानी ऑफिस जिसको मैंने नाम दे दिया। तो ऑफिस में क्या हो सकता है सर, इनडायरेक्ट एक्सपेंस उसे बोलेंगे, जैसे general expense, light, electricity, salary, ये सारे कहाँ जाते हैं हमारे ऑफिस के अंदर के खर्चे आ गए हैं। तो ऑफिस वाले खर्चे कहाँ जाएंगे, पी एंड एल में, और जो कि हमारा ट्रेडिंग वाला खर्चा है वो फैक्ट्री वाला ट्रेडिंग में। एक फॉर्मेट बनाया था, एक ट्रेडिंग अकाउंट, उसके नीचे पी एंड एल, और ये ये पी डी एफ मैंने आपको शेयर भी कर दिया था। इसके बाद हम आगे कंटिन्यू चलें तो सर एक क्वेश्चन भी किया था, आपके बुक का ही क्वेश्चन है ये। सर बुक कौन सा ले रहे हैं हम, जे आर मोंगा बुक को फॉलो कर रहे हैं। हर किसी बच्चे के पास बुक होना चाहिए, पूरे दिल्ली यूनिवर्सिटी में मात्र एक ही बुक चलता है, जे आर मोंगा। चाहे कोई बच्चा किसी कॉलेज का हो दिल्ली यूनिवर्सिटी में, उससे कॉलेज में एक ही रिकमेंडेशन करते हैं वो। कुछ कॉलेज में हो सकता है मे बी के आपका डी के गोयल कर रहे हो, लेकिन इतना पॉपुलर नहीं है जितना कि जे आर मोंगा पॉपुलर है। इसके बाद सर आगे हमने क्या किया था, आगे हम आ गए थे सर एडजस्टमेंट करने के लिए, और एडजस्टमेंट करते करते हमने देखा कि सर एडजस्टमेंट बोलेंगे कैसे। तो जो ट्रायल बैलेंस के बाहर चीजें गिवन होगा उसको क्या बोलेंगे हम, एडजस्टमेंट। एडजस्टमेंट में सबसे पहले हमने क्या देखा, हमने देखा क्लोजिंग स्टॉक पे। क्लोजिंग स्टॉक या तो आपको गिवन हो सकता है ट्रायल बैलेंस के अंदर या गिवन हो सकता है एडजस्टमेंट में। तो ट्रायल बैलेंस के अंदर जो भी इंफॉर्मेशन गिवन होता है हमेशा उसकी एक ही एंट्री करते हैं, और जो एडजस्टमेंट में इंफॉर्मेशन गिवन होता है दो एंट्री करते हैं। तो ट्रायल बैलेंस के अंदर अगर क्लोजिंग स्टॉक गिवन हुआ तो सिर्फ और सिर्फ हम कहाँ लेके जाएंगे, बैलेंस शीट के एसेट साइड। लेकिन अगर एडजस्टमेंट में गिवन हुआ तो एक कहाँ चले जाएगा हमारा ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में, दूसरा बैलेंस शीट के एसेट साइड। यहाँ पे एक ट्विस्ट आता है कि आपका क्लोजिंग स्टॉक के दो वैल्यू दे देते हैं, एक मार्केट वैल्यू और एक बुक वैल्यू। तो आपको कौन सा वैल्यू, अगर दो वैल्यू दे दिया तो कौन सा वैल्यू कंसीडर करोगे, तो जवाब है सर इसके अंदर से आपको कंसीडर करना है which ever is lower, जो दोनों में से लोअर है वो वैल्यू आपको कंसीडर करना है। तो मैंने उसके हिसाब से सारी चीजें यहाँ पे लिख भी दिया है, बाकी प्रीवियस वीडियो में मैंने धीरे धीरे बताया हुआ है, वो आप देख सकते हैं। इसके बाद एक आता है आउटस्टैंडिंग, अनपेड, एक्रूड, या फिर आप कह सकते हो पेबल, एरियर, बहुत सारे नाम हैं इनके। अगर एडजस्टमेंट के अंदर हुआ तो दो एंट्री, एक्सपेंस के अंदर ऐड और बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में। अगर आपका होता है कहां पे सर एंट्री होता है आपका ट्रेडिंग अकाउंट में, तो कहां जाएगा, ट्रेडिंग अकाउंट के केस में सिर्फ और सिर्फ जाएगा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में, बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में। इसके बाद आगे देखा जाए तो आगे क्या है हमारा सर, अगला पॉइंट है हमारा prepaid expense, unexpired expense related to next year. Prepaid expense की बात करें तो यहां भी ट्रायल बैलेंस के अंदर होगा तो सिर्फ जाएगा बैलेंस शीट के एसेट्स में, अगर एडजस्टमेंट में हुआ तो एक्सपेंस में से माइनस और बैलेंस शीट में एसेट साइड पहुंच जाएगा। अगला देखा था सर हमने क्या, डेप्रीशिएशन। डेप्रीशिएशन अगर एडजस्टमेंट में है तो एसेट्स में से माइनस, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में, लेकिन अगर डेप्रीशिएशन आपका है ट्रायल बैलेंस में तो सिर्फ पी एंड एल के डेबिट साइड में जाएगा। साथ के साथ प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन, इसके दिखाने के दो तरीके थे। अगर आपका ट्रेडिंग ट्रायल बैलेंस में है तो ये चला जाएगा, या तो लाइबिलिटी में दिखा दो या फिर एसेट्स में से क्या करो, माइनस कर दो। लेकिन अगर एडजस्टमेंट में हुआ तो आपको एक पी एंड एल के डेबिट में तो दिखाना ही पड़ेगा, साथ के साथ आपकी मर्जी है कि आप एसेट्स में से माइनस कर दीजिए या फिर आप उसे प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स जो पुराना पड़ा हुआ है उसके अंदर एड ऑन करके लाइबिलिटी में दिखा दीजिए। इसके बाद हमने देखा था बेड डेट्स, अगर ट्रायल बैलेंस के अंदर बेड डेट्स गिवन है सर तो पी एंड एल के डेबिट में जाएगा, अगर एडजस्टमेंट में बेड डेट्स गिवन है तो दो जगह जाएगा, कहां पी एंड एल के डेबिट में चला जाएगा और दूसरा चला जाएगा बैलेंस शीट बैलेंस शीट में डेटर में से माइनस। अगर आ जाता है provision for doubtful debts trial balance में है तो इसे हम दिखाएंगे प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड। हाँ, आंसर में कई बार आपको अलग जगह देखने को मिल सकता है, लेकिन आपको दिखाना है प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड। लेकिन अगर एडजस्टमेंट में गिवन हुआ तो दो जगह दिखाना है सर, कहाँ, पी एंड एल के डेबिट साइड में और दूसरा सर एक जाएगा हमारा पी एंड एल के डेबिट साइड में, दूसरा उस डेटर में से क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। इसके बाद आपका आगे दोनों अगर साथ में आ जाए, दोनों क्या तीनों साथ में आ जाए, एक प्रोविजन फॉर डिस्काउंट भी है, तो क्या ट्रीटमेंट होना है सर, ट्रायल बैलेंस वाले को तो बेड डेट्स को तो हम दिखाएंगे सर डेबिट में पी एंड एल के, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स दिखाएंगे क्रेडिट में और प्रोविजन फॉर डिस्काउंट दिखाएंगे क्रेडिट में। लेकिन जब एडजस्टमेंट में होगा तो सबसे पहले हमें माइनस करना है बेड डेट्स, फिर माइनस करना है प्रोविजन, फिर माइनस करना है डिस्काउंट, और ये तीनों खर्चे पी एंड एल के कहां चले जाएंगे सर, डेबिट के अंदर आ जाएंगे। इसके बाद हमने देखा था सर क्या, एक क्वेश्चन हमने देखा और इसके बेसिस पे ट्रायल बैलेंस का जो कि जो एडजस्टमेंट किया उसके ऊपर हमने एक क्वेश्चन कर लिया था। एक एडजस्टेड परचेज, एडजस्टेड परचेज में मैंने कहा था आउटस्टैंडिंग आपका opening stock plus purchase minus closing. Purchase return somehow कई बार माइनस होता है और कई बार नहीं होता एडजस्टेड परचेज के केस में। आगे था गुड्स यूज, गुड्स यूज कहां कहां हो सकता है, प्रोपराइटर अपने लिए यूज कर सकता है, चैरिटी में हो सकता है, फ्री सैंपल में हो सकता है या लॉस बाय फायर हो सकता है। अगर पर्स, अपने पर्सनल यूज करता है तो that is a drawing. अगर ट्रायल बैलेंस में है तब तो कैपिटल से माइनस, अगर एडजस्टमेंट में है तो कैपिटल से माइनस, साथ के साथ परचेज से माइनस, क्योंकि जब कभी भी गुड्स यूज करोगे तो हमेशा कहां से माइनस हो जाएगा सर, परचेज से माइनस हो जाएगा। फ्री सैंपल में भी अगर एडजस्टमेंट में दे रखा है तो मैंने बताया दो जगह, less from purchase P and L के डेबिट में, और अगर ट्रायल में है तो सिर्फ पी एंड एल के डेबिट में। चैरिटी का बिल्कुल सेम एडजस्टमेंट आपका होना था। लॉस बाय फायर अभी हमने करा नहीं है, इसको हम अलग से करेंगे। इसके बाद देखा था हमने एक क्वेश्चन जो कि हमने कर लिया था, आपकी बुक का ही क्वेश्चन नंबर सेवन है। ऑनर्स में कोई और क्वेश्चन हो सकता है, प्रोग्राम में कोई और, आप क्वेश्चन के डिजिट देख के उसको मिला सकते हैं। इसके बाद हमने और एडजस्टमेंट आगे लेके गए थे, प्रीपेड लाइफ इंश्योरेंस और इंक्लूडिंग the general insurance. तो लाइफ इंश्योरेंस, कभी कभी इंश्योरेंस के अंदर एक लाइफ इंश्योरेंस का पार्ट जुड़ा हुआ होता है, तो वो लाइफ इंश्योरेंस का पार्ट वहां से हटा के कहां ले जाते हैं, कैपिटल में माइनस कर देते हैं। और नॉर्मल इंश्योरेंस कहां चले जाएगा, प्रीपेड में। लेकिन नॉर्मल इंश्योरेंस को चेक करते हैं, क्या पता वो बारह महीने से ज्यादा का है, तो सिर्फ बारह महीने का चला जाएगा पी एंड एल के अंदर, बाकी का हिस्सा आपका चला जाएगा कहां पे सर, बाकी का हिस्सा चले जाएगा बैलेंस शीट के एसेट्स में एज अ प्रीपेड। इसके बाद हमने देखा था ओमिटेड परचेज। ओमिटेड परचेज के अंदर आपका या तो गुड्स भूल सकते हो लिखने के लिए या फिर एसेट्स भूल सकते हो। अगर आप गुड्स लिखने के लिए भूल गए तो उस सिचुएशन में क्या होगा, एक तो परचेज में एड ऑन हो जाएगा और एक क्रेडिटर बन जाएगा। आप एसेट्स लिखना भूल गए तो उस सिचुएशन में एसेट्स बढ़ जाएगा और दूसरा कहाँ चले जाएगा हमारा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में एज अ क्रेडिटर। लेकिन मुद्दे की बात है, अगर आप एसेट्स लिखना भूलते हैं तो डेप्रीशिएशन का सवाल आता है। तो डेप्रीशिएशन आपकी इच्छा है, अगर डेट दे रखा है तो अकॉर्डिंग टू डेट लगाइए, डेट नहीं दे रखा तो आप पूरे साल का लगाइए या छोड़ दीजिए, वो आपके ऊपर पूरा डिपेंड करता है। इसके बाद सर आगे देखा जाए तो interest on capital, interest on capital बात करें तो अगर ट्रायल बैलेंस में है तो पी एंड एल के डेबिट में जाएगा और एडजस्टमेंट में है तो दो जगह चला जाएगा, एक पी एंड एल के डेबिट में और एक कैपिटल के अंदर क्या होगा, ऐड हो जाएगा सर ये। इसके बाद देखा था interest on drawing, interest on drawing, interest on drawing इसी के नीचे था हमारा, जो कि सेम पी एंड एल के क्रेडिट साइड, एडजस्टमेंट में तो पी एंड एल के क्रेडिट साइड और ड्राइंग में ऐड या लेस फ्रॉम कैपिटल कह दो। इसके बाद था सर हमारा interest on loan. Interest on loan hidden adjustment का बेसिकली पार्ट होता है। इंटरेस्ट ऑन लोन अगर आपको एडजस्टमेंट में दे रखा है तो पी एंड एल के डेबिट में और बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, लेकिन अगर आपका ट्रायल बैलेंस में है तो सिर्फ पी एंड एल के डेबिट में। यहां मुद्दे की बात है, कई बार आपको इनसाइड डेट दे देता है ट्रायल बैलेंस के, तो डेट के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करके आप पता करोगे कितना पार्ट हमारा आउटस्टैंडिंग है। सेम इंटरेस्ट होता है आपका इन्वेस्टमेंट पे, तो बिल्कुल सेम हमने ये वाला टॉपिक भी कंप्लीट कर लिया था। इसके बाद हमने देखा था आउटस्टैंडिंग रेंट एक्सपेंस, आउटस्टैंडिंग का पहले भी डिस्कशन किया था, उसका अगला पार्ट था। ट्रायल बैलेंस के अंदर ही आपको रेंट, वेजेस, सैलरी किसी के अंदर आपको ब्रैकेट में डाल देगा ग्यारह महीने, नौ महीने, आठ महीने, जैसे कि मैंने एक एग्जांपल के अंदर यहाँ पे ग्यारह महीने डाल के दिखाया हुआ है। तो सर जब ट्रायल बैलेंस के अंदर ही बेसिकली ये डाल दिया जाता है ग्यारह महीने, तो ये ग्यारह महीने का है, जबकि हमें कितने महीने का दिखाना होता है सर, बारह महीने का। तो जितना पार्ट आउटस्टैंडिंग निकलता है वो निकाल के हम आगे कंटिन्यू कर लेंगे। यहां तक हमने पूरा का पूरा पार्ट जितना अभी तक किया है पांच से छह क्लासेस में, वो हमने कवर किया। आज हम इसके आगे देखेंगे और प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट का एक थोड़ा सा कॉन्सेप्ट करने वाले हैं।